मेरे हाथ में देख रहे हैं यह हैं बहुत ही सुन्दर सी butterfly जो की मेरे खुद भी मैंने तयार की हैं और बहुत सारी butterfly में इस तरीके से release करती हूं गार्णिंग ने मुझे बहुत सारी चीज़े से खाई है साथ में ये सबसे ही सबसे अच्छा मेरा experience रहा है एक butterfly को raise करना उसे बढ़ा करना कैसे वो caterpillar से बनते है तो चलिए आज मैं आपके साथ ये सफर share करती हूँ सबसे पहले जो butterfly है वो हमें ज़्यादा तर मिलते हैं citrus fruit plants पे, बेल पत्र पर, drum stick पे भी कभी कभी मिलते हैं उसके अलावा करी पत्ते पे ये हमें देखने को मिलते हैं लेकिन बहुत सारे लोग जानकारी ना होनी की वज़े से उनको fake देते हैं आपने अपने नीबू, संत्रे के पौदवी पे कुछ इस तरीके के कीड़े देखियोंगे जो आपकी सारी पत्तियों को खा जाते हैं और लगता है कि यार ये तो सारा ही पौदा खराब कर देंगे ये कीड़े ही actually butterfly की caterpillar होते हैं जो की अंडों मेंसे निकलते हैं और थोड़े दिनों के बाद में जब अंडे फूटते हैं तो वो पहले छोटा साइस का होता है और थोड़ा सा जब बढ़ा होने लगता है चलिए अब बात कर लेते कि हम इनको किस तरीके से बढ़ा कर सकते हैं अब जब भी आपको इस तरीके की caterpillar देखें तो उनको आप इखटा कर लीजिए साथ में कुछ पत्ते ले लीजिए पत्तों का लेना बहुत ज़रूरी है और इस तरीके का एक box लीजिए कोई भी waste box उसमें छेद कर लीजिए छेद करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर तो caterpillars मर जाएंगी तो अब जैसे मेरे पास तो बहुत सारी caterpillars है और बहुत सारा crowd मैंने एक दो box में ही रखा हुआ है आप शुरुआत कर रहे हैं तो जितनी भी आपको caterpillars मिलें उसके लिए कोशिश करें थोड़ा बड़ा डबा लें जैसे मैंने आपको दिखाया पहले कि पहले ये थोड़ा black and white color की होती है उसके बाद जब ये खाती है उसके बाद फिर इनका color green हो जाता है और इनको रोज ही खाने की जरुवत होती है फिर इस color से बढ़के जब वो थोड़ा और बड़ी इनका size ना धीरे धीरे करके बढ़ने लगता है और color भी कई बार dark होता है और फिर ये इतना खाती है कि एक दिन के बाद फिर इनका खाना जो है वो ये अपना खाना बंद कर देती है और बिल्कुल एक किसी twing या लकडी के सहारे जाके या डिब्बे के किसी सहारे पे जाके इस तरीके से एक arch जैसी shape बनाएंगी कोई movement नहीं लेंगी और दूसरे ही दिन आप देखोगे कि उनका shape कुछ इस तरीके का हो गया है इनको हम पूपा बोलते हैं ये इस stage में आने के बाद खाना नहीं खाती है और इस stage में बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे कि ये मर गई है अब इसमें नया जीवन स्टार्ट होता है caterpillar से butterfly बनने का सफर एक चीज और ध्यान रखनी है कि जबी भी हम caterpillar को बढ़ा कर रहे होते हैं तो cleaning का बहुत ज्यादा ध्यान रखना होता है क्योंकि जो box में जब ये खाते हैं तो पूप जब करते हैं अगर आप उसे रहने देंगे तो इसमें fungus लगने लगता है तो जितने भी पुराने पत्ते हैं और सिर्फ खाने की जरुवत होती है वो भी फ्रेश लीव्स और लीव्स कौन सी देनी है आपने जिस भी प्लांट से आपको caterpillar मिलती है उस प्लांट से आप अपना लीव्स तोड़के लाइए अगर एक दो caterpillar आपके पास हैं तो दिन में लगबख आपको दो से तीन या तीन स चार लीव्स ही enough रहेंगी starting days में और जैसे जैसे वो consume करती है उसके according आप जो लीव्स का जो portion है वो आप बढ़ा सकते हैं बॉक्स को साफ करने के बाद वापस से इसमें अपनी caterpillar को डाल दीजिए और कुछ fresh food डाल दीजिए इसमें food means कोई और चीज नहीं सिर्फ लीव्स य इस पौधे से ये आपको मिल रही है बटरफलाई जो है वो बहुत टाइप की होती है तो इसलिए जो बटरफलाई के जो caterpillars है वो भी shape and size में अलग अलग टाइप के हो सकते हैं और हर बटरफलाई के बनने का जो time होता है वो भी different होता है यहां जो बटरफलाई मैं mention कर रही हो यह most common मिलती है इसलिए इसको common mormon butterfly भी बोलते हैं और black and white कुछ ऐसे color की होती है बहुत ही pretty लगती है और जो इसके बनने का सफर होता है वो लगभग 30 to 35 days का होता है total egg से लेके बनने तक का सफर कुछ butterflies का और भी increase time भड़ भी सकता है और कम भी और यह इस बात पे भी depend करता है कि कौन सी stage में आपको butterflies मिली है जितनी बड़ी अगर आपको मिलेगी तो उतने कम time में आपके पास जो caterpillar आपको मिलती है बड़ी size में तो उतने कम time में butterfly ready हो जाती है अच्छा यह चीज भी है कि हम इनको बाहर क्यों नहीं छोड़ सकते अगर पत्ते पे रहती है तो बाहर प्लांट को खाली कर देते हैं तो फिर हमें लगता है कि नहीं हम इनको हटाना चाहिए इसलिए कोशिश करें कि मिल रही है तो आप उनको अलग से रखें कोई भी pesticide plant पे ना छड़के क्योंकि उससे यह मर जाती है आच्छा जो भी extra जो भी सूखे पत्ते या इनका poop जो नि जाता यानि कि उसमें से butterfly जीवन दिखने लगता है तो यह मैं पहली बार इसको capture करने में सफल हुई कि कैसे पूपा मैंसे butterfly बाहर निकल रही है बहुत ही amazing feeling थी और यकीन मानिए butterfly को बनाना butterfly को raise करना बहुत अच्छी feeling होती है बच्चों के लिए बहुत जरूरी है जीवन का महत्विस में समझ में आता है कि एक छोटा सा जो जीव है उसके भी जीवन की कितनी कीमत होती है वो हमें समझ में आती है तो बच्चों को सिखाईए मेरा जो बच्चा है वो 7 साल कही है और उसे butterfly के पूरे process के बारे में पता है कि उसे बहुत अच्छा लगता है जबी मैं को लाती हूँ ध्यान से वो daily ध्यान रखता है कि उनके उनके लिए food जाना चाहिए तो इस में भी आप जरूर से अगर आपको मिलती है तो कोशिश कीजिए कि कम से कम एक butterfly तो आप release कर पाए butterfly की जो wings होती है starting में थोड़ी गीली रहती है इस विज़े से आपने पहले देखा त लिकलने के लगबग एक घंटे के बाद तक वो इस तरीके की होती है कि आप उनको बाहर छोड़ सकते हैं और हाँ butterfly को रहने ना दे उनको यह नहीं है कि आप उनको अपने डबे में ही बंद करके रखें क्योंकि वो मर जाएंगी as soon as possible जैसे ही तितली बनती है उस तितली को आप छोड़ने के लिए तयार हो जाएं शुरुआती टाइम में तितली को आप फील कर सकते हैं अपने हाथ पे यानि कि वो बहुत ज़्यादा फ्लायर नहीं करती है लेकिन थोड़ी दिर के बाद में आप उसको नहीं पकड़ सकते वो एक दम से भाग जाती है तो जब वीडियो में कोशिश की है उससे जलेट सारी जानकारी देने की और मैं लगभग अब तक इस सीजन में ही 40 से जादा बटरफ्लाय चोड़ चुके हूँ और आप भी कोशिश कीजिए और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूल वेजटेबल गार्डन से रिलेटेट भी सारी जानकारी आपको यहां मिल जाएगी